स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जम्मू रिएक्ट्स में। तो दोस्तों एक बार फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूँ और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ J K S S B class fourth के रिज़ल्ट के हवाले से कुछ आपसे डिस्कस करेंगे। जैसे कि कुछ लोगों ने मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे बार बार क्वेश्चन कर रहे थे कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में एफिडेविट्स का क्या, कैसे हमने टाइप करवाना है या क्या उसमें लिखवाना है, क्योंकि कुछ बच्चों के जो अंडर ग्रेजुएट्स थे at the time of form filling वो अब ग्रेजुएट हो चुके हैं, तो वो कैसे अपनी हायर क्वालिफिकेशन को छुपा सकते हैं, मतलब अब उन्होंने हायर क्वालिफिकेशन अटेन कर ली है तो कैसे वो छुपा सकते हैं। उसके अलावा और भी काफ़ी ज़्यादा सवाल भेजे थे कुछ भाइयों ने, उनका एक करके एक एक करके मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। और आपके कुछ डाउट्स हों J K S S B class fourth के रिलेटेड तो वो सारे आई होप क्लियर करने की कोशिश करूँगा। बस अगर आप चैनल पर न्यू आए हो तो जल्दी से जाके आपको करना है चैनल जम्मू रिएक्ट्स को सब्सक्राइब, बेल को, बेल आइकन को आपको करना है प्रेस, और साथ में वीडियो को कर दीजिए लाइक। और हाँ, अगर आपका और आपका और भी कोई सवाल है किसी भी रिलेटेड, किसी चीज़ के रिलेटेड, तो आपको जल्दी से जाके कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पूछना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि गाइस मैंने आपको बताया कि J and K S S B मतलब जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड ने कुछ नोटिफिकेशंस यही चार पाँच दिन पहले निकाली थी। फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने एक नोटिफिकेशन निकाली थी जिसमें उन्होंने आपको लिस्ट निकाल दी थी शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स की, कौन कौन से बच्चे, कितने डिस्ट्रिक्ट के बच्चे कितने कितने शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो उसमें उन्होंने क्लियर कर दिया था कि जो हायर क्वालिफिकेशन होगी वो बिल्कुल भी इसमें अलाउ नहीं होंगे। उसके बाद उन्होंने एक और लिस्ट निकाली जिसमें उन्होंने, क्योंकि बच्चे काफ़ी ज़्यादा फोर्स कर रहे थे कि मेरिट क्या गया है, तो मेरिट भी उन्होंने बता दिया कि कितना आपका मेरिट जाने वाला है। लेकिन इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे कि जो ये मेरिट है क्या ये फाइनल मेरिट होगा या इसके बाद इसमें कुछ और ऑल्ट्रेशंस होंगी, सारी बातें डिस्कस करेंगे हम आपको। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि अंडर ग्रेजुएट्स एफिडेविट के बारे में, कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे एक एफिडेविट मांगा हुआ है। मैं आपको बताता हूँ, जैसे देखिए हाँ, एन अंडरटेकिंग, यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट जो मांगा है an undertaking in the shape of affidavit to effect that कि he is possessing the minimum qualification of matric and maximum ten plus two. अब जो अंडर ग्रेजुएट बच्चे उस टाइम थे जिन्होंने फॉर्म फिल किया था एज ट्वेल्थ, तो उनका ये सवाल था कि हम कैसे अब, क्योंकि उन्होंने अब मैक्सिमम क्वालिफिकेशन अटेन कर ली है, मतलब कोई ग्रेजुएट हो चुका है लेकिन उस टाइम पे नहीं था, तो वो क्या एफिडेविट लिख के देंगे। अगर वो लिख के देंगे तो हाँ उन पे सेक्शन आईपीसी की सेक्शन वन फोर वन नाइन के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अगर कोई, जैसे कोई फुली ग्रेजुएट था at the time of form filling, तो आईपीसी सेक्शन वन फोर वन नाइन जो कि होती है चीटिंग, उसके तहत उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। और ये कैसे हो सकती है, देखिए अगर सपोज़ आपने, आप ग्रेजुएट थे at the time of form filling और आपने एक एफिडेविट दे दिया कि मैं आ, मेरी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन सिर्फ ट्वेल्थ है, लेकिन जो अगर वेटिंग वाला अगर आपका नीचे जो होगा अगर वो ट्वेल्थ होगा, इन केस वो कहीं रिट कर दे कोर्ट में तो डेफिनेटली आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। क्योंकि हमने पास्ट में देखा है कि काफ़ी ज़्यादा ग्रेजुएट्स जो हैं काफ़ी जगहों पे ऐसे पहले से ही आ, मतलब ग्रेजुएट होके भी फोर्थ क्लास की जॉब्स कर रहे हैं। लेकिन काफ़ी ज़्यादा केसेस में हमने ये भी देखा है कहीं पे अगर ऐसा क्राइटेरिया होता था जहाँ मैक्सिमम और मिनिमम और मैक्सिमम क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ मांगी गई होती थी, तो इन केस अगर कोई ग्रेजुएट वाला वहाँ अपॉइंट हो जाता था तो जो वेटिंग वाला अगर कोई ट्वेल्थ है, अगर वो उसके खिलाफ रिट कर देता था तो उसकी वो पोस्ट कैंसिल हो जाती थी और उसके खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती थी। तो अगर section one I P C four one nine की बात करें तो उसमें मैक्सिमम आपको जो फ़ाइन हो सकता है और साथ में थ्री मंथ की थ्री इयर्स तक की इम्प्रिजनमेंट भी हो सकती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो इससे तो हमें पता लगता है कि ग्रेजुएट्स तो एलिजिबल नहीं है, लेकिन अब रही अंडर ग्रेजुएट्स की बात, तो जो आपकी नोटिफिकेशन आई थी फोर्थ क्लास के एग्ज़ाम इसके लिए एग्ज़ाम के लिए, तो उसमें साफ साफ ये चीज़ कही थी कि आपकी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन या मिनिमम क्वालिफिकेशन जो फॉर्म फिल करते टाइम, मतलब वो जून या जुलाई के मंथ तक जब आपने फॉर्म फिल करना था उस डेट तक आपकी जो मैक्सिमम क्वालिफिकेशन थी उसी को माना जाएगा। लेकिन जो अंडर ग्रेजुएट्स थे, अगर वो फॉर्म उन्होंने उस टाइम फिल किया, अगर वो ग्रेजुएट्स नहीं था तो डेफिनेटली वो करने की उनको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होने वाली है। अब बात आती है कि एफिडेविट कैसे बनवाना है। तो आपको एफिडेविट में सिंपली ये चीज़ लिखवानी है कि जब हमने ये फॉर्म फिल किया था उस टाइम हमारी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ थी। आप समझ आ रहा है, मतलब एफिडेविट में अपने लिखना है कि at the time of filling a form maximum qualification of candidate is twelfth, तो बस आपका काम हो गया। क्योंकि अब ये चीज़ ग्रेजुएट्स जो पहले से ही ग्रेजुएट्स थे वो तो ये चीज़ नहीं लिख सकते कि at the time of filling a form my qualification is twelfth, क्योंकि वो तो ग्रेजुएट थे उस टाइम भी। तो अंडर ग्रेजुएट्स को इसमें कोई भी प्रॉब्लम आने वाली बात नहीं है, तो वो सिंपली हो जाएगा। और साथ में आप जब भी आप एफिडेविट बनाने जाओगे तो स्टेनो के पास, किसी के पास भी जाके उनको ये चीज़ सारी पता होती है, वो ईजिली कर देंगे। तो ये एक डाउट क्लियर हो गया, इसमें कोई भी ऐसा इशू नहीं है। ये एफिडेविट की जो बात आ रही थी बच्चों को, उसका कोई इशू नहीं है। तो बाकी वाले सर्टिफिकेट्स तो पता ही है आपको। उसके अलावा एक और जो सर्टिफिकेट था, कॉपी ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो इसमें भी काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम आ रही थी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म हमारे पास है ही नहीं, वो गायब हो गया, गुम हो गया, तो हम कहाँ से लाएँ। तो उसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना के रख दी है, आप चाहो तो आ, मेरी चैनल के वीडियोस सेक्शन में जाके वहाँ पे आपको मिल जाएगी कि अगर आपका ऑनलाइन फॉर्म एप्लीकेशन फॉर्म अगर गुम हो गया, मिसप्लेस हो गया, तो आप उसे ऑनलाइन कैसे ले सकते हैं, कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट आउट ले सकते हैं। उसके लिए आपको ईजिली वहाँ से पता लग जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई, और भी कोई डॉक्यूमेंट इसमें नहीं था। अब बात करते हैं जो आपका मेरिट लिस्ट आई है, उसमें आपको जो कट ऑफ बताया गया है हर डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग, क्या ये फाइनल कट ऑफ रहने वाला है? तो बिल्कुल नहीं। जैसे आप मेरे सामने यहाँ पे देख रहे हैं डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग, डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग का इन्होंने ओपन मेरिट में यहाँ पे कट ऑफ रखा हुआ है 51.75, एससी में 40.69। तो गाइज़ आप ये देख रहे हैं जैसे कि हमारे पास जो शॉर्ट लिस्ट थी वहाँ पे इतना ज़रा जंप।
डबलिंग हो गई है कि एक एक बच्चे का किसी किसी बच्चे का ट्वेंटी टू टाइम्स भी नाम आया है, कुछ बच्चों का पंद्रह बार नाम आया है, कुछ बच्चों का बीस बार नाम आया है। तो वो जो वो लिस्ट थी वो अराउंड उसमें टोटल नंबर ऑफ़ अगर बच्चों की बात की जाए तो थर्टी सिक्स थाउज़ेंड के अराउंड थे, जिसमें से ऑलमोस्ट दस से पंद्रह हज़ार तक बच्चे लेस होने वाले हैं, क्योंकि वो डबलिंग नाम आए हैं काफ़ी ज़्यादा। अब आप खुद सोचते हो टोटल नंबर ऑफ़ अगर वहाँ पे काउंट की जाए तो थर्टी सिक्स थाउज़ेंड बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है, लेकिन फिफ्टी परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनका डबल डबल नाम आया है। तो मतलब डबल नाम आया है तो वो वहाँ से कट होने वाला है। तो फिफ्टी परसेंट अगर वहाँ से लेस हो गया तो आप खुद ही सोच सकते हैं वो काफ़ी ज़्यादा नंबर गिरने वाला है। तो इससे आप खुद ही देख सकते हो जो ये यहाँ पे इन्होंने ये हमारे पास दिया है डिस्ट्रिक्ट वाइज, तो वो बिल्कुल कट ऑफ ये रहने वाला नहीं है, इससे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आने वाला है। एक और बात, ये जो कट ऑफ इन्होंने दिया है क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मतलब डीवी के टाइम पे ही सारा क्लियर हो पाएगा कि असली क्वालिफिकेशन किसी कैंडिडेट की क्या है। अभी तो इनको पता नहीं था, इन्होंने तो जो एक तो पहले नोटिफिकेशन निकाले कि ग्रेजुएट्स ऑलमोस्ट बाहर हैं, उसके अलावा उसके बाद इन्होंने ये मेरिट लिस्ट निकाल दी। अब मेरिट लिस्ट जो बनी है इनके पास वो तो बनी है फॉर्म के बेसिस पे, क्योंकि फॉर्म पे तो हर किसी की ट्वेल्थ ही एजुकेशन बताई है, लेकिन जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी विद उस एफिडेविट के तो तब क्लियर हो जाएगा कौन ग्रेजुएट है कौन ग्रेजुएट नहीं है। तो उससे अगर आप खुद सोच सकते हो, पहले ही अगर थर्टी सिक्स थाउजेंड बच्चे इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए थे, उसके बाद और बच्चे और इस थर्टी सिक्स थाउजेंड में ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट बच्चे जो हैं ग्रेजुएट हैं, तो वो भी लेस हो जाएंगे, तो ये मेरिट काफ़ी ज़्यादा नीचे जाने वाला है। आप खुद एक एग्जांपल के तौर पे आपको बता सकता हूँ, अगर ये अनंतनाग का फिफ्टी वन मेरिट यहाँ पे गया है लास्ट, तो ये थर्टी वन जा सकता है। इतना ज़्यादा डिफरेंस आने वाला है हर कैटेगरी में, क्योंकि अगर फिफ्टी वन इसमें ग्रेजुएट्स थे, डबल नाम भी हैं कुछ, तो आप इस तरीके से देखिए कि जहाँ फिफ्टी वन है वहाँ थर्टी वन तक जा सकता है, जहाँ ये फिफ्ट जहाँ और भी कम मेरिट्स हैं, जैसे किसी मैं आपको बताता हूँ एस सी कैटेगरी में कहाँ फोर्टी फोर है, तो ये फोर्टी फोर से थर्टी भी जा सकता है, थर्टी ट्वेंटी नाइन भी जा सकता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आने वाली हैं। और एक और बात, ये जो मेरिट लिस्ट है ये कंफर्म मेरिट लिस्ट नहीं है, क्योंकि इसमें साफ साफ ऊपर लिखा हुआ है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। In response to the notice candidates are continuously approaching this office with queries regarding the last final cut off. ये बार बार लोग बच्चे उनको पूछ रहे थे। For the convenience of candidates the last cut off point for each cadet is hereby notified. ये सिर्फ उन्होंने उनके बारे में सिर्फ उनको उनकी क्वेरी को बार बार ख़त्म करने के लिए उनको एक लमसम सा एक मेरिट लिस्ट वहाँ पे दे दी है, जो कि एक फाइनल लिस्ट नहीं है। यहाँ पे ये भी लिखा है The provisional short list, जो शॉर्ट लिस्ट थी वो भी प्रोविजनल है, वो भी कंफर्म नहीं है। तो आप खुद ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कुछ भी अभी क्लियर नहीं है। आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जो बच्चे सोच रहे थे हमारा meritcutoff में नाम नहीं है तो हम कहीं बाहर तो नहीं होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी भी आपको वेट करना है, पेशेंस करना है और आप लोगों के लिए अच्छा कुछ निकल के आने वाला है, क्योंकि इस टाइम इसमें अभी काफ़ी ज़्यादा लंबा प्रोसेस होने वाला है, क्योंकि अभी ये शॉर्ट सा काम तो है नहीं। आप ये मान के चलिए तीन से चार महीने अभी और लगने वाले हैं इस पूरे प्रोसेस को, और मैं भी मैं कहता हूँ सिक्स मंथ्स तक भी जा सकता है इस प्रोसेस को होने में। तो हैव पेशेंस, वेट कीजिए टाइम का। एक बार जैसे जैसे Jkssb की नोटिफिकेशन आती रहेंगी तो पता लगता रहेगा। तो आ, आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर आपका कोई और सवाल हो, कोई सुझाव हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। तब तक के लिए गुड बाय।